मित्रों नमस्ते मैं स्वहन्शी चुहान आपके लिए नय वीडियो कर प्रसित हूं मैं पूर्ण विश्वास और आशा करता हूं कि आप स्वस्तों गे मस्तों गे आपकी स्वस्ता को बनाय रहने के लिए होगे थी आपका सहुप कर सकती है इसी लिए ये वीडियो अपके लिए बनाय गया है आज का हमारा जो विश्व है वह है एडी का दर्द एडी के दर्द के मुख कारणों में से एक कारण होता है यूरिक एसिट का क्रिस्टलों का जमा होना Uric Acid के Crystal जमा होने सेगर AD का दर्द हो रहा है तो उसके लिए परिक्षन इस परकार किया जा सकता है कि आप निम्बू का रस अगर लेते हैं और उससे आपको रहात मिलती है तो आपको Uric Acid बढ़ रहा है अब आप हम जानने के कोशिश करेंगे कि Uric Acid बढ़ने के अलावा और कौन से ऐसे factors हैं ऐसी कौन से चीज़े हैं जिससे हमारे AD के दर्द को समश्या बढ़ सकती है तो मित्रों मदुमे के अगर होगी है तो उन्हें अपना मदुमे को नियंतर्ण में रखना बहुत जरूर है इससे भी AD के दर्द का संबल दे क्योंकि अगर उनको ज़्यादा समय तक AD का दर्द रहता है तो अत्तधिक कटना ये पेदा हो सकती है इसलिए मदुमे के रखने को विशेश करके AD के दर्द जागरू होना चाहिए आई अब हम चर्चा करें अगर AD का दर्द होई गया है तो फिर हमें कौन सी दवा और किस लक्षे पर लेता है एक होता है कि रोगी जब सबेरे विस्तर छोड़ता है जैसे हो अपना पाउं जमीन पर रखता है उसके AD में भैंकर दर्द रता है इस भैंकर दर्द में बहुत परेशान होते हुए जब एक-दो कदम चलता है तो उसको चलने में कटना ही प्यदा होती है पर अंतो जब थोड़ा सा चल लेता है तो उसके AD का दर्द धीरे-धीरे कम हने लगता है और दोकर रुते तक चलते-फ gamers ठीटेने से दर्द समय आप हो जाता है तो एसे रुकिं के लिए अगर उसको आराम करने से दर्द बरता है और चलने-फिलने से कम हो जाता है तो रश्टॉक्स दोसे शक्ती में देने से बहुत लाग होगा इसको दिन में तीन बार लेना है कुछ समय तक लीजिए फिर बंद करतेजिए निश्री तरफ से आपके एड़ी के दल गयाब हो जाएगा यहाँ तक कि मैंने यह देखा है कि एक दोस्त से भी कई लोगों के एड़ी के दल गयाब हो चुके है अब दूसरे ऐसे रिखते होते हैं जो सवेर उड़ते हैं जब उनको पाउन नीचे जमीन पर लगते हैं तब कोई दर्द नहीं होता पर अगर जब पहला कदम वो बढ़ाते हैं जिसे हो पहला कदम बढ़ाते हैं उनकी एड़ी में तरद तर और अगर वो और अगर चलने के कोशिश करते हैं या सीड़ी चलते हैं तो उनके एड़ी कदर बढ़ जाता है ये लक्षनों पर इस रोगी को जो दवा देना होती उसका नाम है ब्रायनिया ब्रायनिया मित्रों दोश्चक्ते में दिन में तीन बाद दे सकते हैं आप देखेंगे कि इस प्रकार की दवा के चैन के बाद रोगी को आराम हो जाएगा अगर कोई व्यक्ति पीदिया से ग्लेषित हो गया हो उसको रेडी का दल हो रहा हो या पूर में उसका अहितिहास में पी लेया रहा हो ऐसे रोगी के लिए चेलिडोनियम के अलावा एक और दवा के आशिकता होती है जिसका नाम है नेट्टमूर तो मित्रों चली डोनेम दोसे शक्ति में दिन में तीन बार देना है और नेट मूट चार वजे दिन में एक बार देना है तो आपने देहा हुआ मित्रों कई लोगों को पी लिया हो चुका होता है उनको अगर एड़ी में जरद होता है तो उनके लिए हमें आए जाता है कि उसकी दूद पीने की प्रकृति नहीं वो दूद नहीं पीता है उसके प्रोटीन की आउशकता होती है इसकी पूरती करने के लिए हमें केलकरिया फासफरीकम दवा दिन में तीन से चार बार चार सर गोली देना होगी यह सब जो दवाएं मैं बताएं रस्टाक्स, बॉराइनिया, चिली डॉनम इसके अलावा अगर आप देते हैं तो भी प्राइसी वेक्ति का भार अधिक है अगर उसको दवा देना है तो उसके लिए आपको केलकरिया कार्व दवा दोसे शक्ति में देना है अगर ये लक्षन के साथ साथ में जो मैंने लक्षन बता हैं वो सम्मिले थे तो रस्टॉक्स, ब्राइमिया, चलिडानियम इन दवाओं के लावा केल के राचालवा को बिच बिच में देते रहना होगा मित्रों सबसे अच्छा यह है कि हम निमित रूप से व्यायम करें, निमित रूप से व्यायम करते रहें से, स्टेशिंग करते रहें से, हमारे एड़ी त्यादी का ज़र्द नहीं होगा यह इसी समझ्चा नहीं कि जिसको सरजरी से ठीक क्या जाए, अगर इनको इनी दवाँ से प्रियास करेंगे तो निशित रूप से आराम हो जाएगा इसके अलावा आपको एक दवा और बता चाहूँगा, जिंक मेटलिकम कई बार हमारे शेरी में जिंक को एफ्जोर करने की या उसकी कमी होती है, इसकी वज़ज़ से भी एड़ी में दवाँ तो जिंक मेटलिकम दवा तिस शक्ति में दिन में तीन बर लिजी आपको आराम हो आशे करता हूँ यह वीडियो आपके अगर काम में नहीं आता है तो आप एसे लोग जिनकी एड़ी का दर रहता है उन्हें तक पहुंचाएं शेर करें और बुलने कमाएं धन्यवास नवस्ते लिए